पौराणिक युग में कई तपस्वियों ने तपस्या कर देवी देवताओं से वरदान प्राप्त किए हैं, जैसे कि भस्मासुर और बकवास बाबा। जी हाँ, आपने सही सुना, बकवास बाबा। ये बाबा जिसकी कोई भी नहीं सुनता था, पौराणिक युग में उसने कठोर तपस्या की और जब देवी देवता उसकी तपस्या से खुश हुए तो इस बकवास बाबा ने वरदान मांगा। वरदान था कि मेरी आवाज़ कोई नहीं सुनता है, तो मुझे ऐसा वरदान दीजिए कि दुनिया मेरी आवाज़ सुने और मेरी आवाज़ अमर हो जाए। देवी देवताओं ने उसकी तपस्या से प्रसन्न होकर उसे यह वरदान दे दिया। जैसे जैसे वक्त बीतता गया, ये बकवास बाबा 2006 तक आते आते बिग बॉस नाम में बदल गया। आज वही हो रहा है जिस बाबा की पौराणिक काल में कोई नहीं सुनता था, आज भारतवर्ष उसी बिग बॉस रूपी बकवास बाबा की आवाज़ सुनता है। क्या आप सहमत हैं बिग बॉस के ओरिजिन की इस थ्योरी पर? आप अपनी राय मुझे कमेंट सेक्शन में टाइप करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। फिल्मी दुनिया की मसालेदार खबरों के लिए न्यूज़ कैफ़े लाइव को आज ही सब्सक्राइब करें।